Good evening everyone and welcome to education for you 9 pm live class. दोस्तों CTET जुलाई 2023 के न्यू पैटर्न के क्वेश्चन जो 28 दिसंबर से 7 फरवरी तक पूछे गए थे पर्यावरण अध्ययन के, वो प्रश्न आपके समक्ष है। देखते हैं आप उन प्रश्नों को किस तरीके से अटेम्प्ट करते हैं, किस तरीके से उनका अध्ययन करते हैं और किस तरीके से आप 30 आउट ऑफ 30 का स्कोर करते हैं। एक बार मुझे नोटिफिकेशन मिल जाए कि भाई आईडी और वीडियो दोनों क्लियर है, देन हम स्टार्ट कर पाएंगे आज का सेशन। मुझे आपको अभी तक नोटिफिकेशन तो नहीं मिल पाया है। एक मिनट गाइस, चलिए साउंड भी आज मैंने से शायद लो नहीं किया हुआ है, कोई बात नहीं, चलिए वो तो कर लेंगे। चलिए आ, तो स्टार्ट करेंगे आज का सेशन। यहाँ पर टाइम हो गया है, कोई कह रहा है भाई अनूप कुशवाहा जी हैं, शायद अनूप जी हैं, कुशवाहा तो नहीं है आई थिंक ये। और यहाँ पर बिल्कुल ये कह रहे हैं टाइम हो चुका है सर, कहाँ पर है? बिल्कुल आ चुके हैं। आ, बिल्कुल स्वागत है। देखिए क्लास नंबर दो है ये, इससे पहले क्लास हो चुका है, इसका प्लेलिस्ट आपको बनाकर दिया जाएगा, हालांकि अभी तक बनाया नहीं गया है। हालांकि ये जो क्वेश्चन पूछा गया अभी 28 दिसंबर से 7 फरवरी तक के एग्जामिनेशन में, जहां एक प्रश्न आता है आपको कि नई दिल्ली हावड़ा ब्रिज की राजधानी में 25 नवंबर 25 नवंबर 2022 को सोलह बजकर तीस पचास मिनट में नई दिल्ली से एक स्टेशन से ट्रेन चलती है और 26 तारीख को पहुंचती है बारह बज के पाँच मिनट में, और उसकी जो चाल चलती है 80 किलोमीटर पर आवर्स की चाल चलती है। तो हावड़ा ब्रिज के बीच की दूरी आपको बताना एक्चुअली दूरी क्या है। देखिए अगर हम थोड़ा सा इसे करने की कोशिश करें या मैं आपको कराऊं तो देखिए किस किस तरीके से इसे किया जा सकता है। देखिए सबसे पहली बात तो आपके पास दो समय है और एक चाल है, आपको निकालनी है दूरी। क्या निकालनी है? डिस्टेंस निकालनी है। डिस्टेंस का फॉर्मूला आपको पता है स्पीड इनटू टाइम होता है। अगर हिंदी में कहें हम तो दूरी बराबर से होता है चाल गुणित समय। इस सूत्र का आपको इस्तेमाल करना है। इसके लिए आपके पास ना दूरी नहीं है, दूरी निकालना है, चाल दी है अस्सी किलोमीटर, टाइम नहीं है, टाइम निकालना है आपको। देखिए पहले दिन का जो टाइम है भैया वो सोलह बज के पचास मिनट का है। तो देखिए पहले दिन का जो भी टाइम होता है ना उसे आप ना चौबीस से माइनस करके उस दिन का एक्चुअल टाइम निकाल सकते हो कि टाइम है क्या। तो ये सोलह पचास हमने माइनस किया और यहाँ पे माइनस करेंगे दस बचेगा, यहाँ कितना हो जाएगा भैया तेरह हो जाएगा। तेरह में से अगर यहाँ पे तेरह तेरह में से यहाँ पे कितना होगा छह अगर माइनस हम लोग करते हैं तो सात आता है, मतलब सात घंटे और दस मिनट का समय पच्चीस तारीख को ट्रेन चली है। छब्बीस तारीख को ट्रेन चल रही है, बारह घंटे और पांच मिनट की ट्रेन चल रही है, अगर प्लस कर दोगे तो पंद्रह मिनट हो जाएगा, सात दो उन्नीस हो जाएगा। आपका कितना आ रहा है नाइनटीन पॉइंट फिफ्टीन आ रहा है, ये भी क्लियर कट है। अब इसका ना आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है भैया, आपको यहाँ पे केवल 80 किलोमीटर का चाल दिया हुआ है, समय दिया है उन्नीस पंद्रह का, आपको उठा के मल्टीप्लाई कर देना। क्या कर देना आपको, ये उन्नीस पॉइंट पंद्रह इंटू एटी कर देना है। आपका आंसर क्या आएगा देख लीजिएगा, मेरे हिसाब से बी आना चाहिए, पर हालांकि मैंने कैलकुलेशन पूरी नहीं की है, अधूरी की है, तो उसके आधार पे मैं आपको बता रहा हूँ कि ये आना चाहिए। आप मुझे बताएंगे क्या आना चाहिए, ठीक है, याद रखिए क्या आना चाहिए, एक बार कर लीजिएगा, हो सकता है कि चालीस वाला भी आ जाए, क्योंकि कैलकुलेशन करनी पड़ेगी तब बात बन पाएगी।
बिल्कुल। तो आ, मेरे हिसाब से काफी ऐसे बच्चे हैं जो, हाँ, काफी बच्चे कह रहे हैं कि हम उत्तर प्रदेश से हैं, हम यहाँ से, हम वहाँ से। देखिए ये सारी चीजें भी अच्छी बातें होते रहेगी बीच बीच में, आ, पर आप लोगों से कहूँगा कि यार सेशन में बने रहिए, हर एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। हालांकि बाल विकास का नोट्स आपके लिए बहुत जल्द आएगा, जिसमें आपको 28 दिसंबर से लेकर सारे प्रश्न देखने को मिलेंगे जो भी आते हैं परीक्षाओं में। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन में, आप इसे अटेम्प्ट करेंगे। कल्पना कीजिए कि आप एक उद्यान या पार्क में खड़े हुए हैं, अगर भूकंप आ जाता है उस समय तो आप सुरक्षा के लिए क्या युक्तियां अपनाएंगे? आप इमारत से दूर खुले में रहेंगे, निकटतम इमारत के पास भाग जाएंगे, निकटतम वृक्ष के नीचे खड़े हो जाएंगे, पार्क से निकलकर भागते हुए निकटतम सड़क पर जाएंगे। देखिए यहाँ पे अगर आप बात करेंगे तो इस वाले प्रश्न में जब भी भूकंप आता है तो आपको क्या होता है, इमारत या वृक्ष से दूर भागना पड़ता है, खुली जगह में जाना पड़ता है जहां पर आ, कोई चीजें आपके ऊपर ना गिर जाए। तो यहाँ आपको ना कभी भी इमारत में नहीं जाना है या पेड़ के नीचे खड़े नहीं होना है या पार्क से निकलकर भागते हुए किसी सड़क की ओर जा सकते हैं, आ, पर आपको ऐसा करने की जरूरत नहीं है। आप पार्क में ही अगर आपको खुली जगह आपको दिख रही है तो डेफिनेटली वहां खड़े हो सकते हो आप। अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं कि आप इमारत में हैं, है ना, इमारत से दूर चले जाइए, कोई खुला स्थान दे, देख लीजिए, कोई मैदान देख लीजिए, वहां खड़े हो जाइए, तो वहां आप भूकंप से अपने आप को बचा पाएंगे। हालांकि आपसे एक प्रश्न करना चाहूंगा कि भूकंप को मापने के लिए, देखिए शाम छह बजे नहीं आ पाया था आज क्लास में मैं, क्योंकि आपके लिए बुक में काम कर रहा था मैं। आपकी जो Previous year की बुक है ना, उसमें आज बहुत ज्यादा काम हो गया था, स्ट्रेस ज्यादा हो गया था मेरे को, इस वजह से मैं शाम छह बजे क्लास में नहीं आया था। शाम छह बजे हम लोग लेकर आएंगे करंट अफेयर्स कल, अगर हो सकेगा तो आप जरूर आइएगा। देखिए हम बात करेंगे यहाँ पे इमारतों से दूर चले जाना। तीसरा क्वेश्चन आता है यहाँ पे, निम्नलिखित में से आ, कला में कौन सा रूप प्राकृतिक रंग जैसे नील हो जाता है, हल्दी हो जाता है, पुष्प या पेड़ों की छाल आदि मिश्रित करके एक रंगीन पेस्ट बनाया जाता है और उस रंगीन पेस्ट से वो चित्रकला बनाई जाती है। हालांकि ये चित्रकला बिहार में बहुत फेमस है, मैं आपको बता दूं, एक हिंट मैं आपको करता हूँ, बिहार में बहुत ज्यादा फेमस है। देखिए यहाँ पे अगर हम चित्रकला के बारे में बात करेंगे तो मधुबनी एक कहना चाहिए जिला है जो बिहार राज्य में आपको देखने को मिलता है, और बिहार में ये चित्रकला बड़ी ही प्रसिद्ध है जिसे आप कहते हैं मधुबनी चित्रकला। इसमें अगर आप मुख्यतः देखेंगे तो चावल का इस्तेमाल होता है। किसका इस्तेमाल होता है? चावल। जो चावल होता है ना, चावल की एक लुगदी तैयार की जाती है, चावल का एक घोल तैयार किया जाता है, और चावल के साथ साथ क्या होते हैं यहाँ प्राकृतिक कलर होते हैं, जैसे नील हो गए, फूलों के कलर हो गए, हल्दी का कलर है, पेड़ों की छाल का कलर है ना, इन सभी से क्या करते हैं लोग कलर को निकालते हैं और उसके बाद उस चावल में मिलाते हैं, चावल को रंगीन बनाते हैं, उससे फिर पेंटिंग तैयार की जाती है, उसे आप मधुबनी पेंटिंग कहते हैं। मधुबनी नामक जो स्थान है उसके कारण इस पेंटिंग का नाम पड़ा है मधुबनी। खासकर से आप देखेंगे वहां त्यौहार आदि के मौके में ये पेंटिंग बनाई जाती है और यही पेंटिंग को अगर आप नेपाल जाते हैं तो इसे मिथिला के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? मिथिला के नाम से जाना जाता है, ये आपको याद रखना है। हालांकि मेरा ये प्रश्न है आप, आप प्यारे दोस्तों से कि पेंटिंग जो है ये मधुबनी पेंटिंग किस में बनाई जाती है? दीवारों में बनाई जाती है, कागज में बनाई जाती है, कपड़ों में बनाई जाती है? आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे कि मधुबनी पेंटिंग किस में तैयार की जाती है। चलिए आपको एक क्वेश्चन छोड़कर जा रहा हूं ताकि आप सोचें, समझे, विचार करें और आपका भी विचार मंथन, आपका भी दिमाग थोड़ा सा एक्टिव रहे, ऐसा मैं कोशिश कर रहा हूं। मैं चाहूंगा यार आज शेयर कर दीजिए वीडियो को, बहुत मेहनत करते हैं यार हम आप लोगों के लिए। देखिए पहले तो हम आपको एक तो सीबीएसई ने Previous year के क्वेश्चन डाले नहीं है 28 से 7 वाले, हमें देखिए कितनी हार्डवर्क करनी पड़ रही है। हम पहले आपसे रिस्पांस की मांगते हैं, उस रिस्पांस की को हम टाइप करते हैं, टाइप करने के पश्चात कन्वर्ट करते हैं, कन्वर्ट करने के पश्चात उसका एक ऑथेंटिक आंसर ढूंढते हैं, अगर थोड़ा सा भी डाउट होता है जस्टिफाई करते हैं एनसीईआरटी से, फाइनल आंसर की से और अलग अलग सोर्सेस से। उसके पश्चात आपके सामने यहाँ पे क्लास होती है। तो बहुत डिफिकल्ट टास्क है और इस टास्क को आपको थोड़ा सराहना जरूर करना चाहिए, मैं ये कहूँगा। हाँ चलिए अगला क्वेश्चन आ जाता है, नीचे घटनाओं का क्रम दिया गया है जिसमें नदी का जल अत्यधिक प्रदूषित हो रहा है तो उसका क्रम क्या है? आपको एक क्रम बताना है जो नदी का जल प्रदूषित करने के लिए सही होना चाहिए। दोस्तों देखिए अगर आप बात करेंगे, सबसे पहले कह रहे हैं कि इसमें गंध या अम्लता रंग प्रभावित हो जाता है। ये कह रहे हैं कि जलीय जीवन, जलीय जो जीवन होता है जीवित नहीं रहते हैं, जलीय जीव जीवित नहीं रहते हैं। ये कह रहे हैं सभी व्यवहारिक उद्देश्यों के लिए नदी मृत हो जाती है। जल में सबसे पहले तो आप क्या करते हैं, हानिकारक चीजें छोड़ते हैं पहले नंबर पे। खराब चीजें जैसे कारखाना से आउटलेट निकला वो आपने जल में छोड़ दिया, आ, साबुन बनाने की फैक्ट्री से जो आउटलेट निकला आपने जल में छोड़ दिया, पॉलिथीन आदि आपने घर के यहाँ पे जलों में फेंक दिए। तो यहाँ से क्या होता है, शुरुआत होती है जब पानी आपका प्रदूषित होना चालू होता है। जैसे जैसे पानी प्रदूषित होगा ना तो फिर नदी में क्या होगा, गंध आएगी। गंध के बाद फिर क्या होगा, थोड़ा सा एसिडिक नेचर होने लग जाएगा वाटर का, अपना जो नेचर प्राकृतिक से है वो खो देगा वो, दूसरे नंबर में ये होगा। अब तीसरे नंबर में क्या होगा, जैसे उसमें मछलियां रह रही है या तो जलीय जीव रह रहे हैं, मेंढक आदि, झीके वगैरह, केकड़े वगैरह, तो ये एक्चुअली क्या होंगे, धीरे धीरे मरने लग जाएंगे क्योंकि आपका पानी हो चुका है विषैला। विषैला होने के कारण क्या होता है, ये जलीय जीव धीरे धीरे अब क्या होंगे, इनकी डेथ होने लग जाएगी, खत्म होने लग जाएंगे। अब चौथे नंबर में ये आती है कि व्यापारिक उद्देश्यों के लिए या अन्य उद्देश्यों के लिए नदी मृत हो जाएगी। अब इसके पानी को आप ज्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते, आप इसे पीने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, आप इसे ज्यादातर नहाने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, या अन्य तरीके के उद्देश्यों के लिए भी आप इस, इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ एक राइट आंसर निकल कर आता है D A B and C. मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन का जवाब बहुत नया लगा होगा बच्चों को जो भी यहाँ पर आए हुए हैं आज, याद रखिएगा।
देखिए अर्चना जी 88 आए हैं तो कोई बात नहीं, आ, काफी कोशिश करिए इस बार आप अच्छे नंबर लेकर आ पाए। निम्नलिखित में से कौन से पौधे का प्रवर्धन बीजों के द्वारा होता है? मतलब ये कह रहे हैं कौन से ऐसे पौधे हैं जो बीज के द्वारा उगते हैं या बीज के द्वारा फैलते हैं या एक जगह से दूसरी जगह बीजों के द्वारा जाते हैं, तो उन पौधों का चुनाव करके आप हमें बताएंगे। हालांकि देखिए जो भी बच्चा अगर परेशान हो रहा है उसके पास अगर एक रुपए भी नहीं है, एक रुपए भी नहीं है, मैं कहता हूँ एक रुपए भी नहीं है, और मैं गारंटी देता हूँ अगर वो सीटीईटी का एग्जाम क्रैक करना चाहता है ना, हमारा चैनल में केवल प्लेलिस्ट जाकर देखेगा ना, ऑल सब्जेक्ट मिलेंगे फ्री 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 में, बिल्कुल फ्री में मिलेगा, है ना। आ, और यहाँ पे जो क्लासेस मैं दूंगा ना फ्री में, आपको 28 दिसंबर से लेकर यहाँ पे 7 फरवरी तक के पूरे पेपर फ्री में करा दूंगा। हालांकि अगर आप pdf notes के माध्यम से पढ़ना चाहेंगे तो आपको इसका पेमेंट करना पड़ेगा ऐप में जाकर, वो एक अलग बात रहेगी। पर अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मैं आपको वादा प्रॉमिस करता हूं एंड ऑफ द CTET अब तक मैं फ्री में आपको ही पढ़ा कर दूंगा, ठीक है, सारे चीजें। देखिए गन्ना जो होता है बीजों के द्वारा नहीं फैलता, आलू नहीं फैलता, आलू तने तना होता है तो ये तने के द्वारा होता है, ये बीजों के द्वारा नहीं होता है ना। इसी तरीके से फिर से गन्ने का ऑप्शन है, तो ये सारे ऑप्शन आप खंडित कर दीजिए, काट दीजिए, और इसका सही ऑप्शन निकलता है चावल बीजों के द्वारा होता है, गेहूं बीजों के द्वारा होता है, ओट्स ये भी बीजों के द्वारा होता है। तो बिल्कुल जवाब आपका ऑप्शन नंबर 2 होना चाहिए जो एब्सोल्युटली राइट है प्यारे बच्चों। आगे चलते हैं, आपको बच्चे नहीं कहना चाहिए, आप भी एक शिक्षक हैं तो मैं कहूंगा प्यारे दोस्तों, है ना, याद रखिएगा। देखिए हाँ देखिए बहुत एक डिफिकल्ट टास्क है आज की डेट में ये। क्या आज की डेट में डिफिकल्ट टास्क इसलिए क्योंकि सीबीएसई ने पेपर अपलोड नहीं किए हैं। सीबीएसई पेपर अपलोड कर देगी, लोग बाग बुक मार्केट में उतारने लग जाएंगे, है ना, बुक का एक चालू हो जाएगा सब कुछ। तो अभी यही डिफिकल्ट टास्क है आपको क्वेश्चन देना, ठीक है। ये बहुत ही अच्छी बात है कि आप लोगों ने हम तक आंसर की पहुंचाई और हम उस आंसर की से आपको पढ़ा रहे हैं। देखिए अगर हम बात करेंगे निम्नलिखित में से भोजन एक राज्य में खाया जाता है जहां पे पीवी सिंधु रहती है। हालांकि पीवी सिंधु को कोई नहीं जानता है, इन्होंने भारतवर्ष के लिए काफी महत्वपूर्ण योगदान दिया है और ये खेलती है बैडमिंटन, और ये थी आंध्र प्रदेश के रहने वाली, आप कह सकते हैं एक्चुअली इनकी सिटी का नाम है हैदराबाद। पर अभी वर्तमान की हम बात करेंगे तो हैदराबाद तेलंगाना में है, तो तेलंगाना के राज्य में या आंध्र प्रदेश से ही तेलंगाना अलग हुआ है, ये भी मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ये चीजें आसपास में घटित होती है, तो उसके आसपास हैदराबाद में, तेलंगाना में, आंध्र प्रदेश में यहाँ पर क्या खाया जाता है आपको ये बताना है। अब देखिए यहाँ पर मुख्यतः अगर कोई चीजें आप खाते को देखते हैं तो ये आता है साउथ इंडियन फूड की तरफ चले जाते हैं, जहाँ इडली आ जाता है, सांभर आ जाता है, चावल आ जाता है, चटनी आ जाती है ना। एक्चुअली यहाँ पे ये भोजन ज्यादातर पसंद किए जाते हैं, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। टिपिकुआ तो आपको पता है कहाँ खाया जाता है, केरल में खाया जाता है। क्या खाया जाता है? केरल में खाया जाता है टिपिकुआ।
हालांकि देखिए टेपिकुआ के ऊपर मेरे शॉर्ट्स वीडियो आए हैं, दो दो मिनट के वीडियोस हैं जिसे आप कहते हैं शॉर्ट्स वीडियो, है ना। वो शॉर्ट्स वीडियो जो आ रहे हैं ना मेरे, वो भी आपको देखिएगा, क्योंकि उससे आपको ना बहुत लाभ मिलेगा। वो आपको जैसे बच्चे का पढ़ने का मन नहीं कर रहा है तो वो वीडियोस आपको पढ़ने का मौका देते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, टेपिकुआ का दूसरा नाम आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में लिखकर कि दूसरा नाम टेपिकुआ का क्या है। आ, तीसरी बात मैं आपसे ही पूछूंगा, टेपिकुआ एक तना है प्यारे दोस्तों या एक जड़ है? आपसे मैं ये भी पूछना चाहूंगा, एक जड़ है या एक तना है? देखिए पहली बात मैं आपको बता दूं, टेपिकुआ का दूसरा नाम, देखिए टेपिकुआ का दूसरा नाम होता है प्यारे दोस्तों कप्पा, या आप कह सकते हैं कसावा, माराचोनी। याद रखिएगा, मैं जितने नाम बता रहा हूँ, कोई आपको दो नाम बताएगा, मैं तीन चार बता रहा हूँ। देखिए टेपिकुआ का नाम होता है साबुदाना, कप्पा, आप कह सकते हैं माराचोनी, है ना, कसावा। एक्चुअली ये सारे नाम किसके हैं? टेपिकुआ के हैं। और यहाँ टेपिकुआ एक प्रकार की जड़ है और ये केरल राज्य में आपको देखने को मिलती है, जमीन के नीचे उगाई जाती है, एक प्रकार की जड़ है। इस जड़ से फैक्ट्री में ले जाकर साबूदाना तैयार किया जाता है, जो हम लोग फास्ट में खाते हैं, हमारा जो उपवास होता है इसीलिए हम लोग खाते हैं उसे, कहें क्योंकि ये एक्चुअली बीज नहीं है। आगे चलते हैं, एक ही दो बहनें हैं, बी और सी। ये भाई ए है और इसकी दो बहन है बी एंड सी, ठीक है, बी एंड सी इसकी दो बहनें हैं। अब ये कह रहा है ए का डी पति है। अब ये ए जो है ना, इसका पति डी है, इसका पति कौन है? इसका पति जो है भैया वो डी है पति। तो यहां याद रखिएगा बी एंड सी की पुत्रियों डी से क्या संबंध होगा, आप बताइए। देखिए एक ही बहन है ये लोग, सुनिएगा, एक ही बहन है, पहली बात तो बी एंड सी है, बहनें हैं ये, और ए जो है वो भी खुद उसकी बहन हो सकती है, और डी इनके पति हैं। डी क्या है? पति है। तो आपको एक्चुअली पूछा जा रहा है ए से डी का संबंध क्या है, या बी और सी पुत्रियों का डी से संबंध क्या है। तो मतलब ये जो बी एंड सी है इनका संबंध क्या होने वाला, आपसे ये पूछा जा रहा है 68 नंबर के प्रश्न में। आप प्यारे दोस्तों देखिए क्या होता है, जो डी हैं वो इसके पति हैं और ये इनकी बहन है, तो एक्चुअली वो इनके अंकल होंगे, ध्यान रखिएगा वो क्या होंगे, इनके अंकल होंगे। तो इस 68 नंबर के प्रश्न की अगर आप बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर 1 निकल कर आएगा, डी उनके क्या होंगे, अंकल होंगे। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। आंटी हो नहीं सकते, बेटी हो नहीं सकते क्योंकि ये मेल है, ठीक है, फीमेल है नहीं, तो यहाँ बेटी हो नहीं सकते, आंटी हो नहीं सकते, ठीक है, कजन हो सकते थे, कजिन नहीं हो सकते, ये ध्यान रखिएगा। तो ये एक्चुअली मैं आपको बता दूं यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही जाएगा अल्टीमेटली। निम्नलिखित में से किसकी वायु द्वारा फैलने की संभावना अधिक है? आपने देखा होगा कुछ ऐसी चीजें होती है जो हवा में उड़ते उड़ते फैल जाती है, है ना। तो आप बताइए, सूरजमुखी है, आग, आग होता है आपका अकोना, अकोना कहा जाता है इसे, अकोना होता है, आग होता है, या आप इसे कपास जैसा भी समझ सकते हैं। उसके बाद आम होता है और इसके बाद आता है जेंथियम। अब देखिए बहुत सारे बच्चे जिसे इसका उत्तर नहीं पता होगा वो सोचेंगे यार ये वाला बड़ा नया शब्द है, जेंथियम, इसको एग्जाम में लगा दिया, हम तो बड़े खुश हैं, हमने सही करके आए। ऐसा नहीं है भाई, यहाँ मैं आपको बता दूं ये सब जो चीजें हैं ना, ये कहीं ना कहीं आप देखेंगे ना तो बीजों के द्वारा हो रहा है, पर आग भी बीजों के द्वारा होता है। पर आपने देखा होगा अकोने के फूल के पास एक रुई उड़ते रहती है, आपने देखा ना रुई, तो रुई क्या होती है, हवाओं में ऐसे उड़ते रहती है और रुई में ही ये बीज फंस के उड़ते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, वायु के द्वारा फैलने की संभावना सबसे ज्यादा होती है रुई वाले पौधे की, कपास वाले पौधे की, जिसे आप आग कहते हैं, जिसे आप अकोना कहते हैं। इससे रुई, इससे रुई का उत्पादन भी होता है, आप ये कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में देखेंगे, आइए सत्रह, सत्रह, सत्तर नंबर का प्रश्न है। सत्तर नंबर का प्रश्न है, सेशन के साथ बने रहे। किस डेट का पेपर है ये भी बताऊंगा, प्लेलिस्ट भी बनाऊंगा चैनल के लिए आपके लिए, आप प्लेलिस्ट में जाकर एक साथ सारे वीडियो देख सकते हैं। आप दुकान से गेहूं लेते हैं, सुनिएगा, आपकी माँ उनसे रोटियां बनाती हैं। गेहूं की रोटी बनाने की प्रक्रिया का सही क्रम बता दीजिए। अब देखिए, अगर मैं आपको अभी एनसीईआरटी पढ़ाता तो कुछ बच्चे कमेंट करके जा रहे थे मुझे कि सर इतना आसान आप क्यों पढ़ाते हो, रोटियां बनाना आप बता रहे हो, ये कर रहे हो, ये थोड़ी ना आता है। अब आप देखिए, खुद आप 28 दिसंबर से 7 जनवरी का ऑफिशियली पेपर देख रहे हैं मेरे साथ, ऑफिशियली पेपर है ये, इसमें जहां आपको रोटी बनाने की विधियों के बारे में पूछा जा रहा है। इसलिए मैं कहता हूं कभी भी छोटी चीजों को अंडर एस्टिमेट ना करें आप लोग, नहीं तो आपके 130 नहीं आएंगे, 120 नहीं आएंगे, याद रखिएगा। देखिए सबसे पहले क्या होता है, गेहूं का आटा बनाना होगा आपको, फिर एक पात्र में आटे को डालना होगा, आटे को गुथना होगा, आटों के पेड़े बनाने होंगे, पेड़ों को बनाने के बाद उसे बेलना होगा, बेलने के पश्चात उसे आपको सेकना होगा। तो ये सबसे अच्छा क्रम है। हालांकि देखिए यहाँ पे कुछ लोग कह रहे हैं कि पहले आटा गूंथ लेंगे उसके बाद पिसाने जाएंगे, तो भाई गलत है। एक पात्र में आटा डाल देंगे, उसके बाद आटा गूंथेंगे, फिर सेक लेंगे, आटा बनाएंगे, ये भी गलत है। तो ये एक बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट है, बट आपको इसे भी पढ़ना चाहिए मेरे हिसाब से, छोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि यार कौन सा प्रश्न आ जाए आपको थोड़ी ना पता है, या मुझे थोड़ी ना पता है। पता है हमें? नहीं पता ना। उर्वरक को अपेक्षा खेतों में खाद का उपयोग करने की सलाह दी जाती है क्योंकि, आप ये बताइए, उर्वरकों की अपेक्षा खाद का इस्तेमाल करते हैं, कहते हैं नहीं आज रासायनिक खाद मत इस्तेमाल करिए, आज आप गोबर खाद इस्तेमाल करिए या तो वर्मी कंपोजिट खाद इस्तेमाल करिए। तो ऐसी सलाह आपको क्यों दे रहा है कृषि वैज्ञानिक या और कोई? यहाँ पे कहते हैं कि ये जैव निम्नीकरण होती है, खाद में एक प्रबल रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती है, खाद मृदा में सूक्ष्म रंध्र बनाते हैं, खाद को बड़ी मात्रा की आवश्यकता होती है। देखिए ऐसा नहीं है कि अगर आप गोबर खाद का इस्तेमाल करेंगे तो वो बड़ी मात्रा में आवश्यकता होगी और रासायनिक खाद इस्तेमाल करेंगे तो कम मात्रा में होगी, ऐसा नहीं है। गोबर खाद या वर्मी कंपोजिट बहुत अच्छे से काम करती है और बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग होती है ये खादें जो होती है। आपकी उर्वरक खाद तो जो होती है कुछ समय के लिए काम करती है, साथ साथ में जमीन को डैमेज भी करती है, जमीन की उर्वरकता को खत्म भी करती है, ये ध्यान रखिएगा। और ये उल्टा काम करती है, खाद जो होती है ना जमीन की उर्वरक शक्ति को बढ़ाती है, एक तो फसल का उत्पादन भी बढ़ा रही है और जमीन की क्षमता भी बढ़ा रही है। ये है प्राकृतिक का काम, और वैज्ञानिक लोग जमीन को खराब कर रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ये कहता है आप गंगा नदी के किनारे बसे स्थान में भ्रमण करना चाहते हैं। आप क्या कर रहे हैं, गंगा नदी के किनारे बसे हुए स्थानों में भ्रमण करना चाहते हैं, तो आप किन स्थानों में समुच्चय को चयन करेंगे। अब आपको ये पता होना चाहिए गंगा नदी के किनारे कौन कौन से शहर बसे हुए हैं या कौन कौन से शहर ही कह सकते हैं आप। तो आप मुझे बताएंगे, आप अगर गंगा नदी के किनारे भ्रमण का प्लान कर रहे हैं तो आप कहाँ कहाँ भ्रमण करेंगे।
देखिए मैं कहता हूँ दार्जिलिंग हम जा नहीं पाएंगे, आ, हम अगर देखें दिल्ली नहीं जा पाएंगे, तो एक्चुअली दिल्ली में गंगा आपको देखने को भी नहीं मिलेगी। तो एक्चुअली देखिए कोलकाता जाइए आप, कानपुर चाहिए, वाराणसी जाइए। यहाँ पे अगर आपको देखेंगे तो आप गंगा नदी के बसे आसपास शहर ही हैं, जिसमें कोलकाता, कानपुर और वाराणसी हैं, इसमें आप भ्रमण कर सकते हैं, याद रखिएगा। और ये गंगा नदी के किनारे ही आपको देखने को मिलेंगे। अगला प्रश्न आता है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? ये कहते हैं गेहूं में मुसला जड़ें, धनिया में मुसला जड़ें, गाजर में झकड़ा जड़ें, बांस में मुसला जड़ें। देखिए आपको दो पिक्चर दिखाई दे रही है, एक इधर वाली पिक्चर जो है झकड़ा जड़ की, इधर वाली जो पिक्चर दिखाई दे रही है वो मुसला जड़ की है। ये मुसला जड़ है दोस्तों और ये आपकी झकड़ा जड़ है, ठीक है। तो मुसला जड़ की जब बात आती है तो आपने देखा होगा एक इसमें एक मोटी जड़ होती है और उसके आसपास और भी जड़ें निकलती है, मतलब एक प्राथमिक जड़ें होती हैं, उसके बाद द्वितीय जड़ें, तृतीयक जड़ें निकलते रहती है, उसे आप कहते हैं मुसला जड़। और आपकी जो झकड़ा जड़ें होती है उसमें क्या होता है, ऐसा नहीं होता, उसमें सारी जड़ें रेशेदार होती है, रेशेदार होती है, रेशेदार होती है, रेशेदार होती है ना, वो होती है आपकी यहाँ पर झकड़ा जड़ें। तो यहाँ अगर हम बात करेंगे कौन सा प्रश्न सही है, इसके ऊपर हम देखते हैं तो धनिया आपने देखा होगा, धनिया आपने देखा होगा। देखिए गेहूं को कभी उखाड़िएगा आप, गेहूं को कभी उखाड़िएगा आप, तो गेहूं को जब आप उखाड़ते हैं ना प्यारे दोस्तों, तो आपको ना रेशेदार जड़ें मिलेगी, मतलब ऐसे ऐसे रेशे मिलेंगे, उसमें कोई प्राथमिक जड़ें नहीं होगी, द्वितीय जड़ें नहीं होगी, प्राथमिक द्वितीय जड़ें नहीं होगी, रेशे होंगे। तो गेहूं में मेरे साथ याद करो, इसमें मुसला जड़ नहीं होती, इसमें झकड़ा जड़ होती है, गेहूं में झकड़ा जड़ होती है। और गाजर में मुसला जड़ होती है, है ना, और बांस में भी आपकी झकड़ा जड़ें होती हैं। तो आपका सही निकलता है धनिया। धनिया में आपको मुसला जड़ देखने को मिलती है, मुसला अर्थात आप ये वाला देख रहे हैं, इस तरह की जड़ें आपको धनिया में देखने को मिलती है। तो ये बिल्कुल क्लियर कट है, याद रखिएगा। किस तरीके से याद रख सकते हैं, झकड़ा जड़ें रेशेदार होगी और मुसला जड़े में एक प्राथमिक जड़े होगी और उसकी और द्वितीय जड़े होगी। जैसे मैं आपको बनाकर दिखाता हूं ताकि आप समझ पाए। ये मान लेते जड़ है, ये जड़ पहला वाला होगा जिसे प्राथमिक कहेंगे, फिर इससे ऐसी निकलेगी द्वितीय जड़े, ये द्वितीय जड़े निकल रही है ना, ये द्वितीय जड़े निकल रही है, इसे कहेंगे द्वितीयक जड़े। अब इससे भी निकल जाएगी ना जड़े, तो आप कह सकते हैं तृतीयक जड़े हैं, पर आप प्राथमिक द्वितीयक में ही रहिए, उतना ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप सीटीईटी के लिए पढ़ रहे हैं। तो ये जड़े होती है मुसला जड़ें ना। और अगर आपको झकड़ा जड़े की बात करें तो कुछ नहीं है उसमें, बस रेसे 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 हैं। तो ये चीजें आपको याद रखना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा जीव सांप, सर्प, कछुए और गिरगिट का निकटतम संबंधी है? कौन सा ऐसा जीव होगा प्यारे दोस्तों जिसमें ये सारी क्वालिटीज होती होगी जो कछुए में है, सांप में है, गिरगिट में है, या अन्य में कह सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 74 है और 74 नंबर के जब हम प्रश्न की बात करते हैं तो ये सारी क्वालिटीज मुझे देखने को मिलती है, मेंढक में नहीं मिलती क्वालिटी, ठीक है, मेंढक में नहीं मिलती, गिरगिट की क्वालिटी मेंढक में नहीं है। हालांकि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे चमगादड़ में सारी क्वालिटी नहीं है, मछली में नहीं है, छिपकली में आपको देखने को मिलेगी। छिपकली में आपको सर्प की, कछुए की, गिरगिट की, ये सारी क्वालिटीज देखने को मिल जाएगी कुछ चीज़ों में, जैसे कि ये अंडे देती है या आदि चीज़ों में आप देखेंगे तो इनकी क्वालिटी इनसे मैच करती है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से पेंगुइन का क्या एक अभिलक्षण गुण नहीं है? आपने पेंगुइन देखा होगा, कई बार बर्फीले इलाकों में बड़े सुंदर से ब्लैक एंड व्हाइट से रहते हैं, उन्हें आप पेंगुइन कहते हैं। और जब हम पेंगुइन की बात करते हैं तो ये कह रहे हैं उनकी त्वचा मोटी होती है, उनके शरीर में बहुत सारी वसा होती है, उनके शरीर में धारा रेखी होती है, अपना रंग आसपास के वातावरण के अनुसार बदल लेते हैं और ये कह रहे हैं साथ में इकट्ठे और चिपक कर और जीवित रहते हैं। आपने देखा है पेंगुइन एक ऐसा पक्षी है, पहली बात तो नोट करिएगा, पेंगुइन एक पक्षी है, एक ऐसा पक्षी है प्यारे दोस्तों जो उड़ नहीं सकता है। आपसे पूछा जाए कोई सा पक्षी उड़ नहीं सकता तो पेंगुइन है। और पेंगुइन हमेशा समूह में रहना पसंद करते हैं, एक साथ रहते हैं, ग्रुप में दिखाई देते हैं, बड़े अच्छे से होते हैं, बहुत ही क्यूट से लगते हैं। आपने देखा ब्लैक एंड व्हाइट्स रहते हैं, बड़े अच्छे से इनका माउथ होता है, तो ये इकट्ठे रहते हैं, ये बात सही है। इनकी त्वचा भी मोटी होती है, इनके शरीर शरीर में चारों तरफ वसा भी होती है, ये बात भी सही है। आगे हम चलेंगे तो उनके धारीय, उनके शरीर में धारा रेखी होती है, ये बात भी सही है। पर आप कहोगे इनका कलर बदल जाता है तो आई डिसएग्री विद दिस, इनका कलर नहीं बदलता है प्यारे दोस्तों, इनका कलर एक ही रहता है, इनका कलर एक ही रहता है, इनका कलर नहीं बदलता है, ये जैसे दिखते हैं वैसे ही है। यहाँ गिरगिट नहीं है, ये गिरगिट जो होता है ना वो वातावरण के अनुसार बदलता है, याद रखिएगा। देखिए कुछ बच्चे कह रहे हैं कि छिपकली पानी में नहीं रहती गुरुदेव, ये कैसे होगा? चलिए भाई, चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को भी इनका समाधान करना जरूरी है। आइए भाई इस क्वेश्चन के ऊपर जोर डालते हैं हम लोग। देखिए आप ये बात करेंगे तो आप ये मानकर चलिए गिरगिट भी पानी में नहीं रहता है प्यारे बच्चों, गिरगिट पानी में नहीं रहता है, यहाँ पानी का लेना देना नहीं है, पहले तो बात ये समझ लीजिए, ठीक है। सांप या सर्प आप कह रहे हैं, कछुआ की बात हो रही, गिरगिट की बात हो रही, गिरगिट पानी में नहीं रहता है। आपने कभी गिरगिट को पानी में नहीं देखा होगा, क्या देखा है आपने? नहीं देखा ना। अब मेंढक पानी में रह सकता है, एग्री विद दिस, ठीक है। चमगादड़ उड़ सकती है पर ये चीजें उड़ती नहीं है, याद रखिएगा, कछुआ नहीं उड़ता। मछली जो होती है ये पानी के अंदर ही रहती, पानी के बाहर नहीं रहती, तो ये क्वालिटीज इसमें मैच नहीं कर रही है, ठीक है, याद रखिएगा। यहाँ मेंढक के पास काफी हद तक ये क्वालिटीज है, पर कुछ क्वालिटीज ऐसी है जो मेंढक के पास देखने को नहीं मिल रही, जैसे गिरगिट के पास है या अन्य लोगों के पास है, जैसे कछुए के पास है। तो ये क्वालिटीज आपको छिपकली से मैच करने को मिलती है, जैसे कि वो यहाँ पे आप कह सकते हैं उनकी जो बॉडी का स्केलेटन है वो मैच करता है छिपकली से। तो ये आप पानी में रहते हैं या नहीं रहते इसके ऊपर मत जाइए, ठीक है। थोड़ा दिमाग आपको डीपली लगाना होगा तब आप उस चीज को समझ पाएंगे। छिहत्तर नंबर का प्रश्न है। बोलती इमारतें, जिसमें एक किला आता है जिसका नाम है गोलकुंडा किला, ठीक है। ये गोलकुंडा किला का एक वृत्तांत है। इस पाठ में विद्यार्थियों को स्मारक का विस्तृत वर्णन के अलावा क्या परिचय दिया जा सकता है? देखिए यहाँ पे एक गोलकुंडा किला है जो कहाँ है आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में, जल्दी से बताएंगे गोलकुंडा किला कहाँ है।
तो गोलकुंडा किले की अगर हम बात करेंगे इस वाले प्रश्न को लेकर, तो इसमें आप गोलकुंडा किले के बारे में सब कुछ पढ़ाएंगे, उसके अतिरिक्त आप क्या पढ़ा सकते हैं, ये प्रश्न आपके सामने है। आ, देखते हैं प्यारे दोस्तों यहाँ पे क्या पढ़ा सकते हैं। तकनीकी अभिकल्पना, जल का प्रयोग, पूर्व समय की व्यवस्थाओं के बारे में पढ़ा सकते हैं। गोलकुंडा किलों में निवासी के ग्रहण किए जाने वाले भोजन के बारे में पढ़ा सकते हैं। युद्ध एवं शांति के दौरान किए गए सामाजिक और राजनीतिक जीवन के बारे में पढ़ा सकते हैं। स्थानों की पहचान हेतु किसी मानचित्र आ, को पढ़ा सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैं आपको कहूंगा, जब आप गोल गोलकुंडा किले में आप भ्रमण करने लेकर जा रहे हैं तो वहां के निवासी कौन सा भोजन खाते थे, वो भोजन वहां उपलब्ध नहीं है। पहली बात बता दूं, है आप बताइए, नॉट पॉसिबल, ये है ही नहीं ना। वहां के प्राणी क्या खाते थे, ये भोजन आपको उपलब्ध नहीं मिलेगा वहां पे। तो गोलकुंडा किले में अगर आप भ्रमण करने गए हैं तो आपकी वास्तुकला को बताइए, डिजाइन को बताइए, उसके इतिहास को बारे में बताइए, उसमें क्या खासियत है ये बताइए, किस तरह की, की राजनीतिक कार्य वहां पे हुए हैं ये आप बताइए, उस स्थान की क्या विशेषता है ये बता सकते हैं, उस स्थान के बारे में मानचित्र बनवा सकते हैं। पर आप ये कहें कि हम वहां पे खाए जाने वाले भोजन के बारे में बताएंगे, अरे भाई आज से हजार साल पहले कौन सा भोजन खाते थे ये आप मुंह से बता सकते हो, पर उसके साक्ष्य नहीं दिखा सकते हो। ध्यान रखिएगा, उपलब्ध नहीं है वो चीजें। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न आता है प्यारे दोस्तों यहाँ पे। देखिए अरविंद कुमार जी, अगर उस क्वेश्चन में आपको तनिक भी डाउट हो तो आप फाइनल आंसर की भी विजिट कर सकते हैं। आ, ये पेपर जो आज मैं आपको करा रहा हूँ तो उसका डेट मैं आपको बता देता हूँ, वो है तीन तारीख का, ठीक है, वो है तीन तारीख का। और आपको पेपर की जरूरत नहीं है, आप एक काम करिएगा, तीन तारीख और तीन फरवरी का पेपर है ये, और यहाँ 2023 का पेपर आज मैं करवा रहा हूँ आप लोगों को। तो ये मैं बता दूं, इसके लिए आप ना सीबीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट में जाइए, तीन तारीख का पेपर डाउनलोड करिए और तीन तारीख के पेपर से वो क्वेश्चन मैच करिए कि सीबीएसई ने एक्चुअली क्या आंसर दिया हुआ है, ठीक है। ये आपको बहुत क्लियर कट हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं, सेवेंटी सेवन नंबर का क्वेश्चन है। मैंने आपको बता दिया है सारा मेथड कि मेरे किसी भी प्रश्न में अगर इतना सा भी डाउट आपको लगता है तो डेफिनेटली आप जाकर चेक करिए उसे, चेक करिए उसे, ठीक है। आगे चलते हैं। देखिए फ्रॉग आप इसलिए सोच रहे हो कि पानी में भी रह सकता है, और उसमें आप ना यहाँ पे एक चीज को भूल रहे हो, वहां पे ना गिरगिट है। आ, गिरगिट या तो आपने देखा नहीं है या तो आप उसको छिपकली से मैच नहीं कर पा रहे हैं। भाई छिपकली का ही बड़ा रूप आप देखेंगे ना तो गिरगिट है वो, याद रखिएगा, इसलिए उसका आंसर छिपकली होगा, ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 77 है, हम आगे चलेंगे फिलहाल अभी अगले प्रश्न की तरफ। आ, ये कहता है EVS का एक पार्ट है, खत्म हो जाए विषय यात्रा को प्रस्तुत करता है, किंतु इस विषय में यातायात की तक ही सीमित नहीं है, लेकिन इसका विस्तृत और अधिक रुचिकर परिप्रेक्ष्य है। तो निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण इसका परिप्रेक्ष्य हो सकता है? देखिए क्वेश्चन समझिए, EVS में एक चैप्टर पढ़ाया जा रहा है, पार्ट खत्म हो जाए तो ये यात्रा से संबंधित है, पर यात्रा के साथ साथ ये बोल रहा है और भी विस्तृत जानकारी और रुचिकार इसे बना सकते हैं, तो आप कैसे बनाएंगे उसके बारे में प्रश्न है। आ, सवाल है 77 नंबर का। आ, लोग विभिन्न दूरियों तक जाने के लिए विभिन्न प्रकार के वाहनों का उपयोग करते हैं। आ, दूसरा प्रश्न कहता है विभिन्न वाहनों में भिन्न भिन्न प्रकारों के ईंधन का इस्तेमाल होता है। तीसरा कहता है विद्यार्थी को हमारे देश में विभिन्न शहरों और विभिन्न वर्षों में पेट्रोल और डीजल जैसे ईंधनों की दर को ज्ञात करिए। तीसरा कहता है कुछ वाहन ट्रैक पर दौड़ते हैं और कुछ सड़कों पर दौड़ते हैं और कुछ हवा पर। तो देखिए यहाँ पे जब आप यात्राओं के विषय में बच्चों को बता रहे हैं तो आप ये बताइए सबसे पहले कि विद्यार्थी हमारे देश में विभिन्न शहरों में किस तरह की यात्रा होती है, भिन्न वर्षों में आपके पेट्रोल डीजल का रेट किस तरीके से परिवर्तन हुआ है। तो देखिए यात्राओं के विषय में तो आप बता ही रहे हैं, यहाँ पे पूछ रहा है यात्राओं से हटके आप क्या बता सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन तो यात्राओं के बारे में एक ही हट रहा है कि आप यहाँ पे दर बता रहे हो कि भैया आज से दस साल पहले पेट्रोल डीजल का रेट क्या था, आज क्या हो गया है और आने वाले फ्यूचर में क्या होने की संभावना है, इसके ऊपर आप एक डिस्कशन बच्चों से कर सकते हो। आगे चलते हैं। देखिए पवन पवन जी, गिरगिट और छिपकली दोनों अलग चीजें हैं, ठीक है। छिपकली घरों में आसपास देखी जाती है और गिरगिट घर में नहीं देखा जाता। गिरगिट बाहर देखा जाएगा जंगलों में आदि चीजों में, पर गिरगिट की एक बड़ी खास बात होती है आ, कि वो ना अपनी बॉडी को चेंज कर लेता है। जैसे वो हरे पत्तों में होगा ना तो उसकी बॉडी पूरी ग्रीन हो जाएगी, जैसे वो लाल फूलों के साथ बैठा हुआ है ना तो उसकी बॉडी पूरी रेड हो जाती है। तो ये जो क्वालिटीज मैच करती है ना उसके स्केलन की क्वालिटी, अर्थात उसके स्ट्रक्चर की क्वालिटी, जो उसका बॉडी स्ट्रक्चर है वो कहीं ना कहीं रिजेंबल करता है ज्यादातर छिपकलियों से। आ, जैसे आप कहेंगे कि स्नैक्स हैं तो उनके जो रेंगने का तरीका है वो भी कहीं ना कहीं मैच करता है छिपकली से, ठीक है। तो इस इस आधार पर ज्यादा सिमिलरिटीज जो है वो छिपकली के साथ है, नॉट अ फ्रॉग, याद रखिएगा। हाँ, अगर वहां गिरगिट उपलब्ध नहीं होता, वहां अगर स्नैक्स होता और उसमें जो दिया हुआ एक विकल्प और होता, वहां से गिरगिट अगर हम हटा दें तो वो उत्तर जो है वो मेंढक को चला जाएगा। पर वहां जब तक गिरगिट मौजूद है ना तो वो उत्तर छिपकली को ही जाएगा, याद रखिएगा, क्योंकि गिरगिट से मेंढक की क्वालिटी बिल्कुल भी रिजेंबल नहीं करती है, ये मैं आपको बता दूं। आगे चलते हैं, ब्लूम के रूपांतरित वर्गीकरण में संज्ञानात्मक प्रक्रिया का उच्चतम वर्ग क्या होता है। देखिए ब्लूम ने एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया के लिए कुछ स्तरों का डिवाइड डिवाइडेशन किया है कि एक बच्चा किसी चीज को किस तरीके से समझता है, आ, किस तरीके से वो चीजें उसके दिमाग में जाती है, उसके संज्ञान में जाती है, इसके लिए ब्लूम का एक वर्गीकरण हुआ है, आ, जिसे आप ब्लूम के वर्गीकरण के नाम से जानते हैं, आ, जिसके बारे में आज मैं आपको पूरा बताऊंगा, जिसका कई बार आपसे पहला चरण, कई बार ऐसा होता है अंतिम चरण, कई बार ऐसा होता है कि कौन सा चरण है कौन सा चरण नहीं है, ये पूछ लिया जाता है। तो आप ध्यान से सुनेंगे इसे। तो यहाँ एक आंसर क्या निकलता है, पहले हम इसके व्याख्या को देखेंगे, इसके पश्चात ही हम इसको उत्तर देंगे आपको। देखिए यहाँ पे।
आ, ये ब्लूम का एक आपको बता रहा हूँ। देखिए एक्चुअली क्या होता है, सबसे पहले आपको नॉलेज होगा। वन नंबर में क्या होगा, किसी भी चीज का ज्ञान प्राप्त होगा। ज्ञान प्राप्त होता है, आपको पता चलेगा कि मैं साइकिल चलाना सीख गया हूँ, ठीक है, तभी तो ज्ञान होगा। जब आपको बोध हो जाएगा दूसरे नंबर में, बोध होता है, क्या होता है, बोध, ठीक है। पहले नंबर में ज्ञान होता है, दूसरे नंबर में बोध होता है। बोध का अर्थ ये होता है प्यारे दोस्तों, वो चीजें आपको पता लग जाती है कि मुझे ये चीज आती है, मुझे चीज नहीं आती, उसका आप कहते हैं बोध होना। इसके बाद आप करते हैं अनुप्रयोग। अनुप्रयोग का मतलब होता है इस्तेमाल करना, प्रयोग करना, यूज करना। तो आप उस जो भी ज्ञान प्राप्त हुआ है, आपको बोध हो गया, उसके बाद आपने क्या कर लिया, उसका इस्तेमाल कर लिया, उसका यूज कर लिया आपने, ठीक है। उसके बाद आएगा विश्लेषण। विश्लेषण का मतलब ये होता है आप उसको पूरा एक साथ इस्तेमाल नहीं करोगे, पहले छोटे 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 पार्ट में इस्तेमाल करोगे, फिर उसका सारे पार्ट्स को शायद हो सकता है कि आप एक साथ इस्तेमाल कर ले, तो उसे आप कहते हैं संश्लेषण। और अंत में होता है आपका जाकर मूल्यांकन। तो ये है बेंजामिन ब्लूम का वर्गीकरण। और वर्गीकरण के टॉप स्तर में आप मूल्यांकन को देख रहे हैं और निम्न स्तर में आप ज्ञान को देख रहे हैं। निम्न स्तर में आप किसे देख रहे हैं, ज्ञान को देख रहे हैं। और हमसे पूछा गया है उच्चतम स्तर। उच्चतम स्तर होता है यहाँ पे एनालिसिस हो जाता है, या कह सकते हैं कि मूल्यांकन होता है। तो मूल्यांकन यहाँ दिया नहीं है, जब मूल्यांकन नहीं दिया है तो आप उसकी जगह में यहाँ पर ले सकते हैं क्रिएशन या आप ले सकते हैं सृजन। ये ध्यान रखें, क्वेश्चन नंबर 78 है और 8 का जो राइट आंसर निकल कर आता है वो ऑप्शन नंबर 3 है। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। आगे चलते हैं। एक EVS शिक्षक एक विशिष्ट कार्य पर विद्यार्थियों का आकलन करने का उपयोग किए जाने वाले मापदंडों का व्यापक समूह का उपयोग करता है। आप मुझे बताएंगे इसका राइट आंसर क्या है। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि EVS का शिक्षक है, वो विशिष्ट कार्यों पर विद्यार्थियों का आकलन करने के लिए किए जाने वाले मापदंडों का व्यापक समूह का उपयोग कर रहा है कि भाई उसको एक डाटा चाहिए, यहाँ से वो एक विद्यार्थी को आकलन करेगा कि विद्यार्थी ने क्या किया है क्या नहीं किया है, आ, उसका सारा डाटा उस बच्चे को चाहिए आ, और यहाँ पे किसी एक विशिष्ट कार्य के लिए चाहिए। किसके लिए चाहिए? एक किसी शिक्षक एक विशिष्ट कार्य के लिए, ध्यान रखिएगा ओवरऑल डेवलपमेंट की बात नहीं कर रहा है कि सब कुछ नहीं चाहिए उसे, किसी एक विशिष्ट कार्य के लिए चाहिए, ये वाली एक्टिविटी उसने किया था या नहीं किया था, याद रखिएगा। तो इसके लिए पोर्टफोलियो नहीं हो सकता। पोर्टफोलियो किसी एक विशिष्ट चीज के लिए नहीं होता है, ये संपूर्ण रिकॉर्ड रखता है बच्चों का कि बच्चे ने क्या किया है, नहीं किया है, क्या गतिविधि रही, किस तरह का बिहेवियर रहा है, किस तरह का परसेंटेज रहा है, किस तरह की स्कोरिंग की है, सारा एक क्रमिक रिकॉर्ड अगर आपको देखना है तो पोर्टफोलियो में देखिए। एनेक्डोटल रिकॉर्ड में भी आप ये चीजें देख सकते हैं, पर यहाँ पर आपको रूब्रिक्स तैयार करना होगा क्योंकि रूब्रिक्स एक विशिष्ट कार्यों के लिए बनाई जा सकती है जिसमें उसके सारे मापदंड हैं, उसकी डिटेल्स है, पर किसी एक विशिष्ट कार्य की है। तो इसके लिए सही जवाब आपका निकलेगा रूब्रिक्स। ध्यान रहेगा, मैंने आपको समझाया पोर्टफोलियो क्यों नहीं होगा। आप इसके ऊपर भी आप प्रश्न ना करें कि पोर्टफोलियो क्यों नहीं होगा, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न आता है, आयशा एक कक्षा पांच की EVS शिक्षिका अपने विद्यार्थियों में ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार के घरों में उसमें प्रयोग की जाने वाली सामग्री के प्रकारों के आधार पर अंतर स्पष्ट करने को कहती है।
अब देखिए क्वेश्चन क्या है, क्रियाकलाप हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे क्रियाकलाप ये हो रहा है कि शिक्षिका विद्यार्थी को ग्रामीण और शहरों में किस तरह के घर होते हैं, कौन-कौन सी सामग्री से बनते हैं, इसमें आपको अंतर करना है। आ, तो अंतर स्पष्ट करने के लिए कह रही है, तो ये गतिविधि का क्या उद्देश्य है, इससे क्या सीखने को मिल रहा है, आपको ये बताना है। हालांकि मैं इसके लिए हट जाता हूँ, तब आप इसको पूरा उत्तर बता पाएंगे। सर आप बीपीएससी की क्लास कब कराएंगे? बीपीएससी की क्लास शाम छः बजे होती है डेली राघव जी, शाम छः बजे होती है, आप आते नहीं है मुझे लग रहा है शाम छः बजे, इसलिए आपको पता नहीं है। देखिए जब आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि एक शहर का जो मकान होता है वो किन चीज़ों से निर्मित होता है, ध्यान रखिएगा। और आपको ये भी देखना पड़ेगा कि एक जो गांव का मकान होता है एक्चुअली वो किस चीज़ों से निर्मित होता है, तो ध्यान रखिएगा। इसमें आपको कुछ चीज़ें करनी पड़ेगी, उन चीज़ों का नाम बताता हूँ। सबसे पहले आपको अवलोकन करना पड़ेगा। आप देखेंगे कि यहाँ पे मिट्टी का इस्तेमाल हो रहा है, आप देखेंगे सीमेंट का इस्तेमाल हो रहा है, लोहे का इस्तेमाल हो रहा है, यहाँ बांस का इस्तेमाल हो रहा है, झाड़ियों का इस्तेमाल हो रहा है, तो ये आपको अवलोकन से पता चलेगा। साथ साथ में आपको वर्गीकरण करना पड़ेगा कि भाई इसमें मिट्टी लगी है, इसमें ईंट लगी है, इसमें सीमेंट लगी है, इसमें मिट्टी लगी है, तो ये वर्गीकरण हो जाएगा। इसके बाद आपको निष्कर्षण निष्कर्षण निकालना पड़ेगा और निष्कर्षण निकालने के पश्चात आपको बातचीत करनी पड़ेगी। ये चीजें क्लियर है। आप इसमें मापन नहीं कर सकते हो, आप ये माप नहीं सकते कितनी मिट्टी लगी है, कितनी ईंटें लगी है, तो ये आप मेजरमेंट नहीं कर सकते हो, पहली बात। आ, दूसरी बात, आप चरों का नियंत्रण नहीं कर सकते हो इसमें। तीसरी बात, जैसा कि मैंने बताया, अनुमान लगाने की आपको जरूरत नहीं है, इसमें मापन करने की जरूरत नहीं है, है ना, मापन मत करिए इसमें। तो ये स्टेटमेंट गलत है मापन वाली, और एक राइट स्टेटमेंट मैंने आपको बता चुका हूं, वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ। क्या है भैया? ऑप्शन नंबर फोर्थ है, आ, जिसके लिए मुझे हटना पड़ा क्योंकि वही आंसर था, इसलिए मैं समझ गया था आपको वो दिखना चाहिए, इसलिए मैं तुरंत वहां से रिमूव हो गया था। आगे चलते हैं। EVS के शिक्षण अधिगम में वह उपांगम जो संप्रत्यय और प्रक्रिया उपांगम दोनों का उपयोग करता है, आप बताएंगे। EVS शिक्षण अधिगम में मतलब EVS पढ़ाने में एक ऐसा उपांगम बताना है जो संप्रत्यय और प्रक्रिया दोनों का इस्तेमाल करेगा। तो क्वेश्चन नंबर 81 है, आप बताएंगे जल्दी से। देखिए दोनों का जब इस्तेमाल होता है, जैसे कि आपने देखा एनवायरमेंटल स्टडीज जब हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें एक शब्द इस्तेमाल किया जाता है एकीकृत करना। तो हाँ, जिसमें एकीकृत किया जाएगा, जिसमें इंटीग्रेटेड किया जाएगा ना, वहीं पे आप ये चीजें देखने को मिलेगी आपको। तो आप कह सकते हैं कि समाकलित उपांगम में आपको संप्रत्यय और प्रक्रिया उपांगम दोनों एक साथ देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये एक इंटीग्रेटेड अप्रोच है, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर दो इसके लिए सही जवाब है। आगे चलते हैं। रमा अपने विद्यार्थियों से बीजों के अंकुरण पाठ के लिए एक शिक्षण की योजना बना रही है। बीजों का अंकुरण पढ़ाना चाहती है। ये बीजों को छूकर अपने बच्चों को उन्हें महसूस करने के लिए महसूस कराती है, तब वह बीजों को पहचानना और उनके नाम बताने के लिए कहती है।
तो शिक्षण की किस विधि का उपयोग कर रही है? देखिए विधि बहुत अच्छी है, बीजों के बारे में पढ़ाना चाहती थी, उन्होंने बीज लाए, बोले छुए, पहचानो, महसूस करो और नाम बताओ कौन सा किसका बीज है। तो एक्चुअली यहाँ पे क्या किया जा रहा है आपको ये बताना है। देखिए यहाँ हम बात करेंगे, कोई व्याख्यान तो हुआ नहीं, क्योंकि यहाँ व्याख्यान नहीं है। देखिए मैं आपको एक खंड खंडन करके बताऊंगा, व्याख्यान नहीं है प्यारे बच्चों, क्योंकि आपको ये नहीं कहा गया कि बीजों की व्याख्या करिए या व्याख्या बताइए, आपको केवल नाम बताना, ये व्याख्यान नहीं होता, पहली बात। और दूसरी बात, यहाँ पे कोई समस्या समाधान हो रहा है क्या, कोई प्रॉब्लम है यहाँ पे कि बीजों का अंकुरण कैसे होता है, खोज कर निकालिए, है ना, या ये कौन कौन से बीज अगर हवाओं के द्वारा फैलते हैं उसको खोज कर निकालो, तो यहाँ समस्या होती है, यहाँ समस्या ही नहीं है तो समाधान होगा नहीं, ठीक है। यहाँ पे सहयोगात्मक अधिगम नहीं है, क्यों नहीं है दोस्तों? क्योंकि यहाँ मिलजुल के काम नहीं हो रहा है, यहाँ सेपरेटली आपको बीज छूना है, बताना है, तो यहाँ सहयोगात्मक अधिगम भी नहीं है। यहाँ आपको प्रदर्शन करना है, परफॉर्मेंस आप कह सकते हैं। एक्चुअली यहाँ पे क्या हो रहा है, आपको बीज डिस्प्ले कराए जा रहे हैं, आप उन्हें देख रहे हो, उन्हें छू रहे हो, उन्हें महसूस कर रहे हो, देन उसका आप नाम बता रहे हो, तो ये चीजें होती है प्रदर्शन विधि के अंतर्गत। तो ऑप्शन नंबर तीन इसके लिए सही निकल कर आता है, जो राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आता है 83 नंबर का। चलिए अगला क्वेश्चन आता है 83 नंबर का। ये सेशन थोड़ा तेज तो नहीं लग रहा है मुझे बताएंगे आप लोग, सेशन मुझे आप लोगों को तेज तो नहीं लग रहा, आप मुझे बताएंगे। टीना एक EVS शिक्षिका है और विद्यार्थियों में आकलन में रिपोर्ट करने के लिए जांच सूची के प्रयोग का लाभ बता रही है, तो निम्नलिखित में से टीना का कथन कौन सा है, आपको ये बताना है। चलिए देखिए टीना क्या कर रही है, पहले आप समझेंगे बातों को तो बड़ा अच्छा रहेगा। टीना एक शिक्षा शिक्षिका विद्यार्थियों का आकलन रिपोर्ट करने के लिए जांच सूची का प्रयोग के लाभ बता रही है, तो निम्नलिखित में से टीना का कथन कौन सा सही होगा? ये कह रहे हैं जांच सूचियों का प्रयोग आसान है, जांच सूचियों में विस्तृत रिकॉर्ड रखने में आवश्यक है, जांच सूचियों की उपलब्धि का विवरण देता है, उच्च कक्षाओं में भेजने के लिए जांच सूचियां की व्याख्या करना आसान है। क्वेश्चन नंबर 83 है, मैं आपको बता दूं यहाँ पर ये उत्तर जो है 83 नंबर का, इससे काफी हद तक मैं डिसएग्री करता हूँ ये वाले से जांच सूचियों के विषय में, आ, पर वही उत्तर आपको बताया जाएगा जो सीबीएसई की फाइनल आंसर की का है, ठीक है, क्योंकि इससे मैं डिसएग्री करता हूँ। हालांकि बहुत सारे बच्चे हैं यहाँ पे मेरे हिसाब से देख देख के बहुत परेशान हो गए हैं, ऐसा लग रहा है जाने लगे हैं वापस। भाई देखिए सेशन के साथ पूरा बने रहना पड़ेगा। देखिए जांच सूचियों का प्रयोग आसान है, ये बात तो गलत है, ठीक है, आसान है इसलिए काम हो रहा है, ये गलत बात है। जांच सूचियों से छात्रों की उपलब्धियों का विवरण देता है, देखिए जांच सूचियां छात्रों की उपलब्धि का विवरण दे सकता है, ये बात भी सही है। जांच सूचियों में विस्तृत रिकॉर्ड रखने की आवश्यकता है, नहीं ये चीजें उतनी सही नहीं है। उच्च कक्षाओं में भेजने के लिए जांच सूचियों की व्याख्या करना आसान है। देखिए एक्चुअली यहाँ पे जो आपकी सीबीएसई ने आंसर चुना है वो ऑप्शन नंबर फोर्थ है, पर मैं इससे एग्री नहीं कर रहा हूँ आप पूरे तरीके से, आ, पर इनका फाइनल आंसर यही है। मैं आपको बता दूं 83 नंबर क्वेश्चन है और चौथा विकल्प इनको बिल्कुल सही लगा है और इन्होंने यही लिया हुआ है। पर हालांकि काफ़ी हद तक ये सही है, 50-50 वाला क्वेश्चन है, आ, पर चलिए ऑथेंटिक आंसर उनका ही रहेगा क्योंकि पेपर वही चेक करते हैं, वही नंबर देते हैं। और उनको अगर चैलेंज भी करते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमारे हज़ार रुपये बर्बाद हो जाते हैं। बस यही चीज़ें हमने देखी है और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। यात्रा के विषय में पढ़ाते समय निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण संवेदात्मक शिक्षण का होता है? यात्रा के विषय में अगर बच्चों को आप पढ़ा रहे हैं तो कौन सा कथन सही होगा आप ये बताइए। ये कह रहे हैं विद्यार्थी को यात्रा संबंधी चित्र एकत्रित करने के लिए कहना, आ, मतलब चित्र इकट्ठे करवा रहे हो आप। ये कह रहे हैं विद्यार्थियों के आपस में यात्रा प्रदर्शन करने के लिए कहना। आ, तीसरा कह रहा है कि यात्रा के टिकटों के प्रकार से शिक्षकों के द्वारा डिजिटल प्रस्तुतिकरण करना, मतलब आप एक टीवी में दिखा रहे हो टिकट में क्या क्या होता है क्या क्या नहीं होते हैं। शिक्षिका और विद्यार्थी मिलकर सुनते हैं तथा यात्रा संबंधी अनुभव के संदर्भ में प्रतिक्रिया देते हैं। देखिए सबसे अच्छा विकल्प यही है जिसमें एक्सपीरियंस हो, अनुभव हो, मिलजुल के काम हो रहा हो, आ, बच्चा अपने एक्सपीरियंस को बता रहा हो, कभी पास्ट लाइफ में एक्सपीरियंस हुए हैं, तो ये सीखने का सबसे अच्छा तरीका है। इससे अच्छा तरीका कोई हो ही नहीं सकता, क्योंकि एक तो रियल लाइफ से कनेक्ट कर रहा है, साथ साथ में क्या है आपको ऐसी चीज़ें बताने को मिल रही है जो आपके साथ हो चुकी है, तो यहाँ सबसे ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से सीखा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। आ, मिली कक्षा छः वर्षीय एक बालिका है मिली, जो अपनी चीज़ें जैसे कि क्ले, डो, किताब, वर्कशीट, रंग इत्यादि किसी से साझा नहीं करती है, मतलब किसी को नहीं देती। क्ले सॉइल होती है, किताबें होती हैं, किसी को नहीं देती है। उसकी अध्यापिका को मिली को शामिल करके किसी भी संयोजक क्रियाकलाप में आयोजन करने की समस्या का सामना करना पड़ रहा है। अभी अपनी चीजें शेयर नहीं करती है तो मिली क्या होती है, ग्रुप एक्टिविटी नहीं कर पा रही है, समूह में काम नहीं कर पा रही है, समूह में मिलजुल के काम नहीं कर रही है, समूह में खेल नहीं पा रही है। तो ऐसे में आप क्या करोगे? ये कह रहे हैं मिली की, मिली को समझाएंगे कि अपनी वस्तु दूसरों से साझा करें, मिली इतनी आसानी से समझेगी नहीं। अन्य सभी छात्रों को समझाएंगे कि मिली का जो व्यवहार है उसके साथ आप समायोजित कर ले, मिली नहीं दे रही आप मत लीजिए, मिली को आप दे दीजिए। ये कहने का मतलब ये वाले विकल्प में गलत है। आपके अभिभावक को विद्यालय में बुलाकर उनसे व्यवहार के बारे में आप चर्चा करेंगे या मिली के व्यवहारों का समाजीकरण को बढ़ाने के लिए विभिन्न सामूहिक कार्य का संचालन करेंगे। देखिए क्या होता है, मिली की जो हैबिट्स है इसे अगर आप बदलना चाहते हैं तो आपको ना मिली को एक्चुअली ऐसी गतिविधियों में शामिल करना होगा जो ग्रुप में हो रही है। हो सकता है धीरे धीरे गतिविधियों में शामिल होते होते मिली अगर एक दूसरे को देखे चीजों को शेयर करते हुए तो वो भी अल्टीमेटली चीजों को शेयर करने लग जाए, ऐसा हो सकता है। प्राथमिक स्तर में EVS में कौन सा शिक्षण सामाजिक रचनावादी उपांगम का अनुगमन कर रहा है, आप बताएंगे। ये कह रहा है कहानी, कविताएं और असल जीवन के वर्णन की पाठ्य पुस्तकों में शामिल करना जिससे विविध कक्षाओं के अनुसार वो हो सके। दूसरा कह रहा है पाठों को सरल और मानक भाषा में प्रस्तुत किया जाए। तीसरा कह रहा है संदर्भ में समझ बढ़ाने के लिए स्थानीय भाषा और शब्दावली का इस्तेमाल किया जाए। चौथा कहता है ईवीएस के शिक्षण में गुणवत्ता को सुनिश्चित करने के लिए राज्य स्तरों में मानकीकृत आकलन हो। अब क्वेश्चन तो बड़ा धमाकेदार है, मैं आपके सामने क्यों नहीं आ रहा हूँ, क्योंकि आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि मुझे उत्तर छुप जाए, इसलिए नहीं आ रहा हूँ। देखिए 86 नंबर की हम बात करेंगे दोस्तों, तो देखिए यहाँ पे आपको देखिए कहानियों का तो इस्तेमाल करना है। आज प्राथमिक स्तर में अगर ईवीएस पढ़ा रहे हो तो सामाजिक रचनावाद उपांगम कहता है कि आप रियल लाइफ से कनेक्ट करके पढ़ाइए, आप कहानी, कविता और असल जीवन का वर्णन करिए और पाठ्यपुस्तक पाठ्यपुस्तक में शामिल करिए। ये बात सही है, जब भी आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे जिससे विविधताएं कक्षा के अनुसार हो सके। That's a very good point, है ना। आ, दूसरा एक बहुत अच्छा पॉइंट ये निकल कर आता है कि आपको पाठ को सरल भाषा में सिखाना है, पर यहाँ एक गलत कर लिया इन्होंने, मानक भाषा लिख दी है। देखिए मानक भाषा एक बहुत ही ऑफिशियल लैंग्वेज होती है जो सरकारी कामकाज में इस्तेमाल की जाती है। बच्चा मानक लैंग्वेज को नहीं पढ़ता है, सरकारी भाषाओं को नहीं पढ़ता है, मैं आपको बता दूं, क्योंकि बच्चा थोड़ा सा यार डेली लाइफ की भाषाओं को पढ़ना पसंद करता है, तो ये चीजें गलत है। साथ साथ में छोटे बच्चों के लिए मानकीकृत पाठ्यक्रम का आप इस्तेमाल मत करने की सोचिए, ये बात भी गलत है। अर्थात आपका आंसर ए एंड सी सही है प्यारे बच्चों। और यहाँ मैं आपको बताऊंगा बहुत सारे बच्चों ने ए बी सी चुना होगा, मैं जानता था इस बात को, इसलिए मैं आपके सामने भी नहीं आ रहा था ताकि आपका ए बी सी कहीं छुप ना जाए और आप कहीं उससे चुन, चुनना छोड़ ना दो। मैं आपका कंसेप्ट क्लियर करना चाहता था। बहुत सारे बच्चों को जैसे ही लगा होगा कि पाठ में सरल और मानक भाषा का प्रस्तुतिकरण करना है, बच्चे ने सरल सुन लिया पर ये मानक शब्द को भूल गया, जिस वजह से उसका एक नंबर चला गया, है ना। मानकीकृत की बात होती है, देखिए मानकीकृत पाठ्यक्रम क्या होते हैं मैं आपको समझाता हूं। जैसे कि मान लीजिए दसवीं क्लास की बोर्ड तैयार बुक, बुक तैयार कर दी गई है, वो एक मानकीकृत पाठ्यक्रम है। तो आप बताइए ईवीएस का मानकीकृत पाठ्यक्रम बच्चों को पढ़ाने लग जाओगे, आज बच्चा विविधताएं दिखा रहा है, उससे नहीं सीख रहा है, तो दूसरे तरीके से सिखाना पड़ेगा ना उसे। तो आप कैसे कह सकते हैं कि मानकीकृत तरीके से ही आप बच्चों को पढ़ा देंगे? नहीं, पॉसिबल नहीं है आज की डेट में। आज शिक्षा बदल गई है, आज बाल केंद्रित शिक्षा है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन में, आप बताइए क्या है इसमें। चलिए खुशबू सिंह जी बिल्कुल एक सही है। निम्नलिखित में से कौन सा ईवीएस के शिक्षण के लिए उपयुक्त उपांगम नहीं है? भूमिका निभाना, सर्वेक्षण करना, क्षेत्र भ्रमण में लेके जाना, व्याख्यान द्वारा शिक्षण निर्देशन देना, संवादात्मक शिक्षण। या देखिए यहाँ पे अगर 87 की बात कर रहे हैं, एक बार में सभी बच्चे निकाल लेंगे, मैं जानता हूँ इस बात को, पर हो सकता है आप इस क्वेश्चन के लिए गलतियां करें, इसलिए मैं आपको समय दूंगा इस क्वेश्चन में। आ, सरिता जी कह रही है क्लास 9 बजे शुरू होता है। देखिए बिल्कुल आर गुप्ता जी बिल्कुल सही बता रही है सरिता जी, रात नौ बजे डेली लाइव क्लासेस होती है और आपको हम लोग नोट्स में बहुत ज़्यादा बिजी हैं अभी आपके लिए बनाने के लिए यार, दिन रात काम कर रहे हैं ताकि हम आपको ना ये 28 दिसंबर से लेकर 7 फरवरी तक के व्याख्या सहित चीज़ें उपलब्ध करा पाएँ, इसलिए हम लोग कोशिश में लगे हुए हैं। आप बच्चों को व्याख्यान मत दीजिए, छोटे बच्चों को निर्देश और व्याख्यान मत दीजिए, बाकी सारे विकल्प सही हैं, अर्थात आपका विकल्प नंबर ए गलत होता है। अब कुछ बच्चे डी लिख रहे हैं, अब डी लिखोगे आप तो बी हो जाएगा ना आंसर, ये तो सोचिए आप, ये डी ए है, अब ये डी लिखोगे तो बी हो जाएगा, तो आपको डी नहीं लिखना है, आपको ए लिखना था, तब आपका आंसर सही निकलता डी, है ना, आपको लिखना था ए, इसलिए मैं कह रहा था कि कुछ बच्चे गलत जवाब दे सकते हैं इसका। आगे चलते हैं। सीना दृष्टिबाधित बच्ची है और यहाँ पे EVS में कक्षाओं में बहुत रुचि लेती है और पहाड़ी क्षेत्रों में विद्यार्थियों के साथ को क्षेत्र भ्रमण के लिए ले जा जा रही है। तो सीना इस भ्रमण में जाना चाहती है तो आप क्या करेंगे, आप मुझे बताइए। देखिए सीना को थोड़ा सा कम दिखाई देता है पर वो क्षेत्र भ्रमण के लिए जाना चाहती है, तो आप ऐसी कंडीशन में क्या करने वाले आप मुझे बताएंगे। केवल दो प्रश्न और आएंगे प्यारे दोस्तों। उनके अभिभावक से कहेंगे कि उन्हें मना करें क्योंकि पहाड़ी क्षेत्रों में उसके लिए जोखिम हो सकता है। दूसरा विकल्प कहता है उसके अभिभावकों को सलाह दे कि उसे जाने की अनुमति ना दें। आ, उसकी सबसे अच्छी मित्र को जिम्मेदारी सौंप देंगे, यात्रा के दौरान सुरक्षा का ध्यान रखें। चार से छह विद्यार्थियों का समूह बनाएंगे, प्रत्येक समूह में यात्रा संबंधित निर्देश या जिम्मेदारी आप लोग सौंप देंगे। 88 नंबर का क्वेश्चन है, इसका विकल्प आपको सही होगा ये वाला। आप उसे मना मत करिए, अभिभावक से शिकायत मत करिए, अभिभावक को ये मत बोलिए कि ना जाने दें, ये गलत विकल्प है। आप बच्चों को डिमोटिवेट मत करिए, आप बच्चों को मोटिवेट करिए, चाहे जो हो जाए, चाहे उसको रिस्क हो या कुछ भी हो, सीबीएसई या पेडागॉजी कहती है, आप हमेशा बच्चों को मोटिवेट करिए। निम्नलिखित में से EVS में भावनात्मक पक्ष से संबंधित आकलन का संकेत क्या है? भावनात्मक पक्ष की हम बात कर रहे हैं। अवलोकन भावनात्मक है, चर्चा करना है, साथ मिलकर कोई काम करना सीखना है या प्रयोग करना है। चलिए 89 नंबर का क्वेश्चन है, नया क्वेश्चन है, इसलिए वेट करूंगा आपका मैं, इसलिए वेट करूंगा आपका। चलिए किसी भी बच्चे को किसी भी प्रश्न के उत्तर में डाउट है तो लिखना मेरे साथ, है ना, कमेंट बॉक्स में लिखना या मुझे अभी बताना। आ, मैं अभी और डिस्कस कर लूंगा आपके साथ, या तो मैं आपको कोशिश करूंगा इस फाइनल आंसर की दिखा दूं, ठीक है, फाइनल आंसर की दिखा दूं। फिर भी आप सभी बच्चों को मैं बता दे रहा हूं कि तीन तारीख दो व महीना और 2023 का पेपर आज हमने अध्ययन किया है आपके साथ। जो भी बच्चे को जिस भी प्रश्न में डाउट है स्क्रीनशॉट निकाल लें और फाइनल आंसर की में डाउनलोड कर लें सीबीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट से और उसे उत्तर को मिलाएं, क्या जो मैंने उत्तर दिया है वो सीबीएसई के फाइनल आंसर की से मैच करता है या नहीं करता है। तो आप ये पाएंगे कि 90% उत्तर आपको, 99% उत्तर आपको सीबीएसई के आंसर की से ही मैच करते हुए मिलेंगे। साथ मिलकर काम करना एक भावनात्मक है, क्योंकि जब आप साथ में कोऑपरेटिव तरीके से काम करते हैं, एक दूसरे से जुड़ते हैं, एक दूसरे से सीखते हैं, आदि चीजें आप कह सकते हैं। EVS की कक्षा में जब कोई बच्चा आ, कई अन्वेषण प्रश्न पूछता है तो वह आ, अपने कौन से कौशल को बेहतर नहीं कर पा रहा है, आपको ये बताना है। 80 नंबर का प्रश्न है, आप मुझे बताएंगे राइट आंसर क्या है। सुनने का कौशल है, प्रदर्शन कौशल है, विवेचन कौशल है या समालोचनात्मक चिंतन है। आप मुझे बताएंगे राइट आंसर क्या है 90 नंबर का।
देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, EVS की कक्षा में जब कोई बच्चा कई अन्वेषण प्रश्न को पूछता है तो वह अपने कौन से कौशल को बेहतर नहीं कर रहा है। इसका उत्तर आपसे जानना चाहूंगा पहले तो मैं, है ना, इसके बाद ही बताऊंगा मैं। क्वेश्चन नंबर लिखा करो यार, आप लोग क्या होते हैं आपके कमेंट्स ना थोड़े से डिले चलते हैं, जिस वजह से ना मैं आपको सही उत्तर तक नहीं बता पाता हूँ। पहले आप उत्तर बता देंगे सभी बच्चे इसके लिए। और देखिए जो भी बच्चा नोट्स लेना चाहता है वो हमारे ऐप को डाउनलोड करेगा प्ले स्टोर से ऐप को, और जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया है। ऐप का नाम educationforyou है। आ, दूसरी बात, जो बच्चा बुक लेना चाहता है ये बुक को अमेजॉन, फ्लिपकार्ट कहीं भी ले सकता है। सीटीईटी के लिए बेस्ट बुक है। पहली बार प्रिपरेशन कर रहे हो, एग्जाम क्रैक नहीं हो रहा है, ये बुक से एक बार पढ़कर देखिए, आपका एग्जाम भी क्रैक होगा और आपका एग्जाम एक बार में ही निकल जाएगा। फिलहाल अभी हम चलेंगे आपके उत्तर की तरफ और 90 का डी आप लोग कह रहे हैं। यहाँ पे बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा मुझे डी और बी लगाते हुए दिखाई दे रहा है। देखिए मैं आपका खंडन भी करूंगा, आपका उत्तर भी बताऊंगा। कुछ बच्चे डी हैं, कुछ बच्चे बी हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा, जब मैं बताऊंगा तो आपके साथ यहाँ होश भी उड़ जाए, ऐसा भी हो सकता है। अधिकतर बच्चे मुझे डी के साथ क्यों दिख रहे हैं? अच्छा मुझे आप समझा सकते हो कि आपका उत्तर डी क्यों है? समझाइए आप मुझे, कौन कौन समझा सकता है मुझे आपका उत्तर डी क्यों है? और षष्ठी गुप्ता जी आपका उत्तर बी क्यों है? आप मुझे बताओ। षष्ठी जी यहाँ बताइए आपका उत्तर बी क्यों है? चलिए अभी देखा जाए इस प्रश्न को अगर गौर से हम लोग देखें तो आपने इसे गौर से नहीं पढ़ा। एक्चुअली क्या होता है, EVS की कक्षा चल रही है, बच्चा यहाँ अन्वेषण संबंधी प्रश्न पूछ रहा है तो उसमें कौन सा कौशल उसका बेहतर नहीं होगा। अगर अन्वेषण संबंधी कौशल बच्चा पूछ रहा है तो सुनेगा भी और सीखेगा भी, है ना। विवेचन करना पड़ेगा, समालोचनात्मक चिंतन भी करना पड़ेगा। हमसे पूछ रहा है क्या नहीं करना पड़ेगा, तो आपको परफॉर्मेंस स्किल्स नहीं दिखानी पड़ेगी, किसी चीज का प्रदर्शन नहीं करना पड़ेगा, किसी चीज को डिस्प्ले नहीं करना पड़ेगा। ये चीजें निकल कर आती है जो आपको कहीं ना कहीं अलग सोचने में मजबूर करती है, आपके उत्तर को गलत करने में मजबूर करती है प्यारे दोस्तों। और इस तरीके से जब आप करते हो तो आपके उत्तर गलत होते हैं और आपके नंबर कम आ जाते हैं और आप कहते हो सर बयासी आ गए, तिरासी आ गए। इसलिए कहता हूँ सेशन को पूरा शुरू से लास्ट तक देखिए। इसका एक प्लेलिस्ट तैयार किया कर दिया जाएगा अभी कुछ ही देर में। प्लेलिस्ट में जाकर सारे वीडियो देखिए, एक साथ देखिए, मैं कहता हूँ। तो दोस्तों आपको कैसा लगा वीडियो आप मुझे बताइए। जिसको किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो वो मुझसे बताइए किस क्वेश्चन में डाउट है, नंबर लिख दीजिए एक बार। आर गुप्ता जी बिल्कुल आपने सही कहा, क्योंकि नई शब्दों का इस्तेमाल किया गया है इसलिए क्वेश्चन सही है। खुशबू सिंह जी ये बिल्कुल सही है, मैं सही थी, बिल्कुल हो सकती हैं खुशबू जी आप सही, मैंने आपका कमेंट तो नहीं देख पाया था। आप प्यारे दोस्तों आप मुझे बता दो जल्दी से कि सेशन कैसा लगा और क्या इस तरह के Previous year के सेशन और भी देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते, कमेंट बॉक्स में आप लिख दीजिए। चलिए बिल्कुल आप सही थे, बिल्कुल बिल्कुल। आ, किसी का कोई सवाल है, आ, किसी का कोई डाउट है, कोई, कोई प्रश्नों के उत्तर में आपको थोड़ा सा असमंजस लग रहा हो या आगे पीछे लग रहा हो तो you can discuss with me, you can discuss with me guys. अभी आप मेरे साथ डिस्कस कर सकते हैं उन प्रश्नों को, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
चलिए हिना परवीन जी है, बिल्कुल ये कह रही है किसी को कोई डाउट नहीं है मेरे हिसाब से, अगर किसी को डाउट हो तो लिख सकते हैं आप लोग। बहुत बहुत धन्यवाद आप तमाम बच्चों को जुड़ने के लिए। Thank you so much everyone to watch this video. Good night Swati and take care. कल मुलाकात करेंगे रात नौ बजे यहीं पर एक और अनदर लेक्चर के साथ। आज के लिए इतने ही रखेंगे, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much everyone to watching this video. Good night Swati and take care.